हरियाना के चुनाव काफी नजदीक है इसी के चलते चंडीगड में 28 सितंबर कॉंग्रस पार्टी ने अपना मेनफेस्टू लॉंच किया है इस मेनफेस्टू लॉंच में पार्टी के दो बड़े नेता ररदीप सुर्जवाला और कुमारी शेलजा नहीं दिखाएं दिये राहूल गांदी की रैली में दू दिन पहले आपसी एक्ता का संदेश देने वाली कॉंग्रेस आज मेनफेस्टू लॉंच के दौरान बिखरी हुई नज़र आई मेनिफेस्टो लॉंच के दौरान कॉंगर्स के प्रदेश अध्यक्ष उदेभान राजे के पूर्व सीम अशूक गहलोत और पूर्व सीम भूपिंद सिंग हुड़ा समेत कई वरिष्ट नेता मौजूद थे लेकिन ना तो कुमारी शेलजा और ना ही रड़देब सुर्जेवालम मेनिफेस्टो लॉंच में शामिल हुए और ना ही उनके गुट का एक भी नेता लॉंच के दौरान मौजूद था जहां पिछले कई दिनों से कुमारी शेलजा का पार्टी के चुना प्रचार में साथ नाना सवाल बना हुआ था वही एक बार फिर गोशना पत्र के लॉंच में उनकी ग्यार मौजूदगी ने कई सवाल खड़े कर दिये हैं इससे पहले 26 सितंबर को राहुल गांधी जब हर्याणा में रैली को संबोधित करने पहुँचे तो उस समय कुमारी शेलजा चुना प्रचार में दिखाएं दी थी उस समय एकता का संदेश देते हुए राहुल गांधी के साथ कुमारी शेलजा और पूर मुख्यमंत्री भुपिंद सिंग हुड़ा एक ही मंच पर मौजूद थे कुमारी शेलजा टिकट बटवारे और आपती जनक टिपड़ी को लेकर कई दिनों से नाराज चल रही थी हाला कि राहुल की रैली से पहले कुमारी शेलजा को काफी मनाय गया था और वो चुना प्रचार में शामिल हो गई थी लेकिन एक बार फिर कुमारी शेलजा और रंडीब सुर्जेवाला ने पार्टी से दूरी बना ली है हरियाना कॉंग्रस के पत्र में स्वास्थी की गारेंटी दी गई है राजिस्थान की योजना के पैटर्न पर 25 लाख रुपे का फ्री इलाज देने का एलान भी किया गया है साथ ही पार्टी ने एलान किया है कि नीट एक्जाम की वज़ा से जो दिक्कते हैं उन्हें दूर किया जाएगा गोशना पत्र में पार्टी ने महिलाओ के लिए काफी स्कीम का एलान किया है जिसके तहट इंद्रा लाडली बहन सम्मान योजना के तहट कॉंग्रेस 18 साल से 60-60 तक की महिलाओ को 2000 रुपे महिना देने का काम करेगे पार्टी ने कहा किसान आयो का गठन किया जाएगा साथी MSP की गारंटी भी दी जाएगे महिला किसानों के लिए विशेश सुवधा देंगे किसानों को डीजल पर सबसेडी कार्ट बनाने का काम करेंगे कुरक्षेत्र में जिले में गुरु गोविन सिंग जी के नाम से एक उनिवस्टी बनाएंगे हमारे सिख समुदाय लोगों के लिए गुरुद्वारा बनाएंगे और सिख प्रवंदक कमेटी के चुनाव को कराने का काम करेंगे पंजाबी भाषा को भी पूरा सम्मान देने का काम करेंगे मेवाद जिले में एक विश्वध्याले बनाने का काम करेंगे हर्याना कॉंग्रस अल्प संख्यों को पूरा मान सम्मान देने का काम करेंगे कॉंग्रेस पार्टी ने कहा हम दिव्यांग लोगों के लिए एक अलग बोर्ट बनाएंगे और सरकारी नौकरी में भी उन्हें सितारी दी जाएगे सरकारी करमचारियों के लिए पुरानी पेंशन बहाली करने का काम करेंगे ग्रामीड विकास और पंचायती राज के लिए चुने हुए प्रतिनीधियों के पूरे अधिकार बहाल करेंगे पार्टी मेनिफस्टों में कहा कि शहर में विकास करेंगे मेट्रो रेल वे लाइन एको फ्रेंडली माहौल बनाने का काम किया जाएगा पुर्वांचल के लोगों के लिए चट घाट बनाएंगे वेपारियों के लिए वेपारियों के लिए आयो का गठन करने का काम करेंगे पार्टी ने का हार्द सैनिकों के लिए बोर्ड बनाएंगे खेलों के लिए पूरा मन सम्मान देने का कॉंग्रेस पार्टी काम करेगे नौकरी पर गारंटी ब्रहमर आयो के लिए बोर्ड गठन करने का काम साथ ही हर्याणा में पंजाबी वेलफेर बोर्ड का गठन हर्याड़ा में परिवाहन विवस्था दुरोस्त हम एलेक्ट्रोनिक और सी एंजी बसों को हमारे बेड़े में शामिल करने के लिए काम करेंगे ड्राइवरों और कंडेक्टरों को आवासे सुवधा भी देंगे